Fundamental physical quantity की मदद से होता है इनका अपना कोई अस्तित्व नहीं होता है इनका nature भी unique नहीं होता है यह जो हैं खुद fundamental प्रिटीपेंट करते हैं यह कोई नया quantity नहीं है Fundamental में जो 7 quantity हैं उनहीं की मदद से इन quantity का निर्मान होता है तो सबसे पहले derived quantity में जरा दिखिए इनकी संख्या कितनी है बहुत सारी है जैसे आप एक बच्चो length ले लिजे और एक breath ले लिजे तो length आप जानते हैं क्या है breath चोड़ाई भी क्या है length यानि यहाँ दो बार length को आप गुना कर दिजे तो एक नेया physical quantity आपको मिलेगा जिसका नाम क्या है बच्चो area तो area कोई नया quantity नहीं है दो बार length को गुना कर दिया हमको क्या मिल गया area यानि area दो गो length पर depend करता है मतलब यह कौन सा quantity है derived उसी तरह जरा दिखिए अगर length को हम तीन बार गुना कर दे बच्चो लास्ट क्लासें में बताया था breath भी length ही होता है height भी क् height length तो अगर length को तीन बार गुना कर दे उसी quantity को आप क्या बूलेंगे volume आप जब जमीन खरिदने जाते हैं तो जमीन का क्या चीछ खरिद के लाते हैं area आप जब मिठी खरिदते हैं तो उसका क्या खरिद के लाते हैं volume लंबाई गुना चोड़ाई गुना उच्चह यहामान भॉलुम मांग रहे हैं ठीक है तो वही होता है बच्चो वॉल्यूम यानि कि डेराइट क्वांटिटी है ना आच्छा मास आप जानते हैं बच्चो क्या है फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है ना लास्ट क्लासेज में याद किजिये साथ फंडामेंटल बताया था पहला क्या बताया था जी मास है ना दूसरा क्या बताया था लेंग्ट तीसरा क्या बताया था जी टाइम चौथा क्या बताया था जी करेंट पांच वा क्या बताया था जी luminous intensity याद किजिए आप छटा क्या बताया था जी temperature और साथ वा क्या बताया था बच्चो amount of substance है ना नहीं हो तो पहला lecture revision कर लिजे आप ये साथो quantity आपको हमने बढ़ाया था तो अब देखो बच्चो तो volume का जो निर्मान हुआ है तो fundamental से हुआ है area का भी निर्मान किससे हुआ है fundamental से हुआ है अब mass ले लेते हैं mass के बाद क्या ले ले लेते हैं जी mass के बाद आप ले लिजे volume तो आपको बच्चो पता है volume क्या है ये देखिए mass को अगर volume से हमने divide कर दिया तो mass बटा volume volume तो already क्या है जी derive mass है fundamental तो ये एक निया term हमको मिलेगा जिसका क्या नामे जी density तो एक density हमको निया term मिल गया ठीक है उसी प्रकार दीखिए अगर हम distance ले ले या distance का ही बच्चो फिलाल माल लिजे दूसरा नाम क्या है displacement फिलाल माल लिजे आप distance ले ले या displacement ले ले और उसको अगर time से divide करें तो distance भी length है ये देखिए दूसरा fundamental quantity time भी आप जानते है fundamental है तो यहाँ क्या मिल जायागा बच्चो हमको एक निया derived quantity मिल जायागा speed या velocity speed का formula distance by time velocity का मतलब displacement by time अभी इस chapter में distance और displacement में अंतर के चक्कर में नहीं पढ़ेंगे सिर्फ हमको quantity से मतलब है ना फिलाल आप माल लिजे speed velocity सेम है distance और displacement भी सेम है इस chapter unit और measurement में अब माल लिजे बच्चो आप 9th class में भी सुने होंगे इस वर्ड को जिसको acceleration काते हैं यह कुछ नहीं है भाई velocity अभी आपने देखा velocity लिख लिजे आप velocity change और divided by time तो इसको हम क्या बोल देंगे acceleration तो आप ज़रा दिखिए speed, velocity, acceleration यह सोब किस से बना है जी fundamental quantity अच्छा इस सो physical quantity में mass का इस्तमाल हुआ है, length का इस्तमाल हुआ है या time का या तो तीनों का हुआ है या किसी दो चीज का हुआ है या किसी एक चीज का जैसे दिखिए इसमें सिर्फ length का इस्तमाल हुआ है इसमें mass और length का इस्तमाल हुआ है एगो mass तीन गो लंबाई इसमें दिखिए length का time का इस्तमाल हुआ है इसमें length और time, time और फिर time इसमें length time तो है ही और फिर एक time तो ये हो गया आपका acceleration और क्या है ये आपका force इसका भी नाम सुना होगा आपने force का formula आपने पढ़ा होगा नहीं पढ़ा है तो देखतीजे mass into acceleration acceleration को shortcut में ऐसा लिखता है तो mass को अगर acceleration से गुना कर दें तो उनको force तो mass आप जानते हैं fundamental है acceleration derived है तो force भी आपका कौन सा रासी हो गया भाई derived हो गया ये तो बहुत असान है जी तो ये derived हो गया भाई force और आप दिखिये जरा derived की संग्चा कितनी है बहुत सारी है भाई जितना आप बना लिजे जैसे मान लिजे work done work का भी आपने नाम सुना हुआ तो work बराबर क्या हो जायागा जी force into displacement displacement को देखे shortcut में लिखा हमने फिर से और कौन सा derived रासी है भाई आपका power तो power बराबर क्या होता है भाई work by time work खुद derived है time fundamental है power भी क्या हो जायागा derived 9 नमबर energy कभी कभी आप से पुछेगा तो energy का formula क्या होगा जी power into time power को time से multiply कर दिजेगा क्या मिल जायगा जी आपको energy ठीक है तो और बहुत सारे हैं बच्चों derived quantity है ना तो हमारे nature में हमने क्या क्या सीख लिया जी कि हमारे nature में जो है साथ है physical quantity और इसके अलावा अनेक है बहुत सारे है derived quantity जिसमें से कुछ derived quantity के नाम आपको board पर दिख रहे है कुछ बुक्स में आपको momentum अगरा भी दिखा होगा बहुत सारे हैं यह देखिए दसवा नंबर में लिख लिजे यादा गया momentum momentum तो momentum बराबर क्या होता है जी mass into velocity ठीक है velocity और mass को जब आप गुना कर दीजेगा तो आपको क्या मिल जायागा जी momentum मिल जागा mass और velocity को गुना करने हैं ठीक है तो यह सब है आपका derived quantity अब देखिए बच्चो जब हम fundamental quantity पढ़ लिए जब हम derived quantity पढ़ लिए तो उसके बहुत दिन बाद उसके बहुत दिन बाद बच्चो पता चला कि दो ऐसी रासिया मिली है दो ऐसे physical quantities मिले है जिनका nature ठीक वैसा ही है जैसा कि fundamental quantity का होता है यानि हमको ऐसी रासिया मिली जिनका nature ठीक ठीक जिनका nature ठीक ठीक fundamental quantity के जैसे था कौन सी थी वो दो रासिया तो बच्चो वो दो रासिया था plain angle और solid angle ठीक है अब आपके मन में प्रश्न हो रहा होगा कि भाई ये plain angle क्या है भाई ये solid angle क्या है भाई तो देखिए देखो बच्चो plain angle किसको कहते हैं जरा देखिए अगर दो lines हैं तो दो lines का कितने दूर पे हैं यानि ये देखिए दो lines हैं ये कम दूर पे फैले हैं ये ज़्यादा दूर पे फैलाओ है ये और ज़्यादा दूर पे फैलाओ है तो दो lines के बीच का जो angle होता है बच्चो उसको बोलते हैं बच्चो plain angle ठीक है और दो से अधिक lines अगर हो दो से ज़्यादी अधिक lines हो तो इनके बीच जो angle है that is solid angle आप और बहतरी धंक से इसको समझ सकते हैं जैसे कि माल लेजे आपका room है आप जिस room में अभी पढ़ रहा है ना उस room में मत्था उठा के ज़रा उपर देखिए मत्था उठा के उपर देखिए और उपर में कहां देखना है बच्चो अपने room में अपने room में ऊपर में किनारा में देखना है तो किनारा में देखो और देखकर जरा пропाओ वहां जरा देखो और बताओ की एक से दो से अधिक lines मिल रही है हाजी बच्चो तो अपने रूम के एक कॉर्णर में आप देखिए रूम के कॉर्णर में जब आप देखिएगा तो वहाँ आपको ऐसा लगेगा कि रूम के कॉर्णर में दो से अधिक लाइन्स आकर मिल रही हैं दो से अधिक लाइन्स आकर मिल रही है इसका मतलब है यह वहाँ प्लैन एंगल बन रहा है यह सॉलिड एंगल बन रहा है तो इसका उत्तर होगा कि वहां सॉलिड एंगल बन रहा है अच्छा आइस क्रीम भी खाया होगा आपने आइस क्रीम वो भरने वला खाया होगा तो उसमें जो भर रहा है न मसाला उसमें आप ऐसे देखते हैं तो बहां एक गोल दिख रहा है अंदर के तरफ तो बच्चो वो कौन सा एंगल है वो है आपका सॉलिड एंगल एकदम फंडा के लिए रही है दो लाइन्स के बीच एंगल मिले तो प्लेन दो से अधिक लाइन्स के बीच का एंगल क्या कलाता है सॉलिड जैसे ये दो लाइन्स है तो इनके बीच का एंगल क्या हो गया प्लेन दो से अधिक लाइन्स है ये देखे एक कलम यहां भी रख दि तो उनके बीज जो एंगल बनेगा वो हो गया आपका solid दो से अधिक कितना हुं लाइन है ना 1000 लाइन, 2000 लाइन, 3000 लाइन तो दो से अधिक जितना लाइन सा अप ले लिजेगा ना उसको हम बोलेंगे solid angle अब देखिए बच्चो plane angle हो या solid angle हो ये दोनों जो physical quantity मिला इसका character कैसा है तो ये ना एक दूसरे पर depend करता है और ना ही वो सातो fundamental quantity पर depend कर रहा है और derived तो है ही नहीं क्योंकि fundamental की बदस नहीं मिला इन दोनों का ठीक ठीक nature कैसा मिल रहा है बच्चो ठीक ठीक nature हमको मिल रहा है fundamental quantity लेकिन मजबूरी थी fundamental बने बहुत दिन हो गया था derived के बारे में पढ़ाते हुए बहुत दिन हो गया और बहुत दिन बाद ये दो राशियां आएं तब लोग confuse ना हो तो scientist क्या करते भाई इन दोनों quantity को क्या वो साथों के साथ रखते हैं तब तो नो कहना पढ़ता fundamental quantity सब को बताना होगा कि नहीं ने साथ मत पढ़ो अब से नो physical fundamental quantity हो गया तो लोगों ने कहा कि इसको fundamental जैसा nature है तो fundamental को साथ से नो बनाने से अच्छा है कि एक तीसरा तरह का ही हम राशी बना देते हैं तीसरा तरह का ही हम quantity बना देते हैं जिसका नाम है बच्चो supplementary physical quantity देखिए नाम से ही किलिए रहे supplementary सब्द का क्या मतलब होता है बच्चो Supplementary सब्द का मतलब होता है जो सबसे बाद में आए जैसे आप कभी परिक्षा दिये होंगे तो परिक्षा में जब आप कोपी घड़ जाता है तो लाश्प में क्या बोलते है टीचर से Supplementary चाहिए तो फट से आपके आपको क्या देता है Supplementary Supplementary का मतलब होता है जो सबसे बाद में आए ठीक है जैसे होरलिक्स वेगरा के पीछे आप पढ़ियेगा न तो वहाँ देखियेगा लिखा होगा Supplementary food Supplementary food का मतलब है कि जब मेन अपना भोजन हो उसको खाने के बाद जो आता है ना That is Supplementary ऐसी को बोलते हैं Supplementary चिक ये भी हमने देख लिया भाई तो अगर आप से पूछे कि Total कितने quantities है तो basically कितने है Fundamental और derived दो और Supplementary जो quantity है उसका nature बच्चो ठीक ठीक इसके जैसा होता है Fundamental के जैसा लेकिन Fundamental में हम क्यों नहीं इसको बनाए क्योंकि Fundamental बनाते है तो फिर लोगों में confusion होता है ना जो लोग पहले से जान चुके थे कि 7 है उनको 9 बताने में टाइम लगता ठीक है तो ये था बच्चो physical quantity अब हम आपको पढ़ाएंगे बच्चो units ये क्या है बच्चो units तो अभी तक बच्चो आपने पढ़ा physical quantity क्या है जिसमें आपने बहुत तरह की quantities का अध्यान किया बहुत सारी चीजों को आपने देखा लेकिन सवाल है जैसे कि साथ physical quantity है fundamental mass, length, time, current, luminous intensity, temperature, amount अफसार्णा सवाल ये है कि इनको मापा कैसे जाए कैसे हम बताएं किस चीज का मापा ज़्यादा है कैसे बताएं किस चीज का मापा है बताईए तो इसके लिए हमको physical quantity को क्या करना पढ़ा बच्चो मापना पढ़ा measurement करना पढ़ा कैसे measurement हुआ इसके लिए बैग्यानिकों का एक दल बैठा उन्होंने decide किया कि इस तरह का measurement होना चाहिए और उसी measurement को हम किस नाम से जानते हैं बच्चो units के नाम से तो अगर आप से कोई पुछा units क्या है तो units are a standard measurement a standard measurement of physical quantity of physical quantity which does not change with with time or physical condition आगई बच्चों बात सुनी में standard measurement यहाँ पर बच्चों आपको ध्यान देना है standard measurement अगर किसी physical quantity का हम standard measurement हम कर रहे हैं और ऐसा measurement होना चाहिए जो समय के साथ न बदले यानि ऐसा नहीं कि पांच साल बाद वो चेंज कर गया हो छे साल बाद वो चेंज कर गया हो या माली जे ठंडा के समय में कुछ और है माली जे गर्मी के समय में कुछ और है तो फिर ऐसा नहीं चेलेगा छीक है तो माली जे हमने ऐसा measurement कर दिया units का ये physical quantity का ऐसा measurement कर दिया जो जाडा में कुछ और है ठंडा में कुछ और है दो बजे कुछ और है रात में नौ बजे कुछ और है तो फिर इस तरह का measurement हमको नहीं चाहिए इस तरह के physical quantity का measurement नहीं चाहिए, इस तरह का units नहीं चाहिए कभी-कभी बच्चों CBSE examinations में आपसे पूछा जाता है Question What is characteristics of unit यानि जब कोई आप units बनाते हैं तो उसमें क्या-क्या लक्षण होना चाहिए अगर आपने किसी unit का निर्मान किया तो उस unit में क्या-क्या लक्षण होना चाहिए लक्षण आप समझ रहे हैं ना Character क्या-क्या गुन होना चाहिए तब पहला नमबर देखो बच्चों क्या होना चाहिए गुन? पहला नमबर गुन क्या होना चाहिए? कि इसको जो है, it should not change with time. समय के साथ इसको बदलना चाहिए कि नहीं बदलना चाहिए? नहीं बदलना चाहिए. जैसे एक उधारन देखिए, जैसे मान लीजे लेंग्ध का मिजरमेंट करना है, लंबाई का मिजरमेंट करना है. तो आप सब सुने होंगे मीटर यूनिट है, मीटर यूनिट है, इसका क्या मतलब है? मतलब लंबाई का श्टेंडर, उच्च कोटी का मापन. हम किसकी मदद से करते हैं मीटर की मदद से हमारे बैग्यानिकों ने बता दिया है कि एक मीटर का मतलब इतना ही होता है इतना नहीं होगा इतना नहीं होगा इतना ही होगा इसका अर्थ क्या है कि एक मीटर जो हमने बनाया वो ऐसा नहीं कि पांग साल बाद अलग हो जाए या जैसे माले दुकान में आप आलू खरेदने जाते हैं उसको बोलते हैं कि एक किलोग्राम भाया आलू दे दो तो एक किलोग्राम का वो बटकारा निकालता है वो बाबु बटकारा वो नहीं बनाया है या उसका भाई नहीं बनाया है या सब दुकान का अलग-अलग बटकारा नहीं होता है है ना सब को एक ही जैसा बटकारा लेकर रखना पड़ता है बाता रही है समझ में और वो बैग्यानिक बताते हैं कि एक केजी का मान कितना भारी होता है है ना वो बना के रखे हैं जो की समय के साथ कभी नहीं मतलेगा आज से 10 सल बाद भी उतना ही भारी होगा एक केजी आज भी उतना ही था आज से 50 सल पहले भी 30 सल पहले भी यानि जब से इसका निर्माण हुआ फिजिक्स का जब से हम लोग पढ़ना शुरू किये तब से वो उतना ही है ठीक है उसके बाद क्या है बच्चो यूनिट्स शुड बी वेल डिफाइंड वेल डिफाइंड अगर आप किसी यूनिट का निर्माण कर रहना तो इसको अच्छे से बताय कीजिए पूरे तरीके से जैसे माल लीजिए बच्चो हमने टैंपरेचर को मापा हम टैंपरेचर को मापना चाह रहे हैं तो टैंपरेचर को जब आप मापिएगा तो जैसे माल लीजिए आप से कोई पूछा कि बताये पानी बर्फ कर बनता है तो आपको बताना होगा कि देखिए भाई तापमान घटते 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 जब उतना घट जाएगा कि बर्फ जो है ये पानी जो है वो बर्फ बन जाएगा तो जिस तापमान पर ये घटना होगी उस तापमान को हम zero degree बोल देंगे ये बाता रही है समझे में जैसे आप से कोई पूछा कि zero degree celsius कितना तापमान होता है बाई zero degree celsius कितना temperature है आपने बताया कि हमारे फिरिज में जब पानी बर्फ बन जाता है जिस temperature पर वो बर्फ बनता है उसी temperature को हम क्या कते है बाई zero degree अब वो आदमी पहाड पे एक आदमी रह रहा है घर बना के वहाँ उफरीज में देखा भाई है ना वहाँ भी बर्फ बनाया पानी का एक आदमी बिहार में है वहाँ भी पानी का बर्फ बनाया दोनों को हमने छुआ तो देखा अलग-अलग ठंडापन है इसका मतलब आप आपने नहीं बताया कि पानी जो बर्फ बनता है वो जरूरी नहीं है कि पूरे वर्ड में 0 degree Celsius पे बने यह प्रेसर पे भी निर्भर करता है कि कहां 0 degree पे बनेगा कहां 2 degree पे बनेगा कहां minus 1 degree पे बनेगा यह पानी जो बर्फ बनता है वो बर्फ किस तापमान पे बनेगा इ तो ये well defined करना बहुत जरूरी है तीसरा अगर आप unit को बना रहे हैं तो वो ऐसा होना चाहिए कि जब सामने वाला दो चारत में पुछे आप उस unit को दिखा सकते हो और बता सकते हो तो इट सुड़ भी री प्रोडियूसिबल री प्रोडियूसिबल वेन इभर नीड़ेड वेन इभर नीड़ेड जब जरूरत हो आप unit को दिखा सकते हैं ऐसा unit होना चाहिए आपके पास जैसे माल लिजे आप पूछे एक केजी कितना है तो एक केजी का सेंपल हम रखे है एक केजी का सेंपल अभी भी आज के डेट में भी आप जाएगा जनेवा में जहां unit के association है units और measurement का वो लोग आज भी बता देगा कि दिखे भाई एक केजी इथना होता है ठीक है तो आप बता सकते हो लेकिन जीरो डिग्री से टेंप्रेचर कितना होता है तो अब आप दिखाने के लिए फिर बर्फ बनाएगा बना के फिर उसको फ्रेच से निकाल के अपने दोस्त को दिखाने जाएगा जैसे आज भी एक मीटर कितना बड़ा लंबाई होता है ये आज भी वहाँ scientist ने बना के रखा है वो सारे वर्ल्ड में उपस्तित सभी देसों को भेज़ देते हैं सभी देस अपने अपने राजियों को भेज़ देते हैं कि हो भाई आज से इतना ही बड़ा एक मीटर का लाएगा सभी राजियों अपने अपने districts में भेज़ते हैं डिस्टिक अपने अंडर जितने भी टाउन से उनको बता देते हैं तो आप देखिएगा बटकारा, एसकेल यह सब कमपनी ही बना सकता है यह आप खुद से नहीं बना सकते हैं आपको कमपनी द्वारा जो IS जो रजिस्टर्ड है जो ISI बोलता है मार्क वही लोग बना सकता है आप अगर बनाईएगा बटकारा और इसकेल तो आपको जेल भी हो सकती है तो ऐसा होना चाहिए यूनिट कि जब चाहें तब उसको रिप्रिडियूस्ट कर सकते हैं अब देखिए चौथा क्या लक्षण हो यूनिट को बच्चो ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि बहुत बड़ा हो और बहुत ही छोटा हो जैसे दिखिए मास का बहुत सारा यूनिट आप सुने होंगे ठीक है जैसे आपने सुना होगा जैसे माल लीजे आप आलू वाले के दुकान पर जा रहे हैं तो आप बोलते हैं भाई एक केजी आलू दे दो दो कीजी आलू दे दो सोनार के दुकान पे आप जाते हैं तो वहां कभी आप नहीं बोल सकते हैं एक केजी आलू दे दीजे थे जे बले एक केजी आप हमको सोना दे दीचे या आधा केजी हमको ndies दीजे ऐसे बोलेंगे आप नहीं हसेघा अच्छा लोहा वाले दुकान कबाड वाले दुकान पे आप कभी नहीं जा के बोल सकते हैं भाई एक किलोग्राम कबाड हमको बेचना है बताइए को आप मेरे पास तो कहने का मतलब है बच्चो कि आप सुनार के जब दुकान पे गह थे तो वहाँ केजी में बात करने से हड़ बढ़ा रहे हैं क्योंकि सोन जो है बहुत महंगा है और उसको जब आप खरिते हैं तो कैसे खरिते हैं मिली ग्राम है ना माइक्रो ग्राम क्योंकि वो मटर के दाने इतना सोना का दाम हो जायगा 30,000, 40,000, 60,000 एक लग है ना तो वहाँ आप किलो ग्राम में बात नहीं करना पसंद करते हैं सुनार के आते हैं जब आप कबाड़ी वाले के यहां तो वो आपसे केजी में बात नहीं करेगा वो आपसे मिली ग्राम में बात नहीं करेगा वो आपसे बात करेगा टन में हां टन में बात करेगा आपसे कितना टन क्विंटल में आप सब सुने भी होंगे यह पहले तो क्विंटल जो ह एक बार मिलेंगे तब एक क्विंटल होगा, उसी तरह मिली ग्राम बहुत छोटा हो गया, लेकिन जरा बताईए हमको कैसा यूनिट बनाएं, हम क्या बहुत बड़ा क्विंटल जैसा बनाएं मास का यूनिट, या मास का यूनिट बहुत छोटा जैसे सुनार के दुकान पर यूज होता है, वैसे बनाएं, तो हमने क्या देखा, कि बहुत बड़ा बना रहे हैं, तो भी वो डेली, डे टु डे में उसका उप्योग नहीं है, बहुत छोटा बना रहे हैं, तब भी उसका डे टु डे में उप्योग नहीं है, तो हमने सोचा कि ना उसको छोटा बनाएंगे, ना उसको बड़ा बनाएंगे, मिडल मरा न देंगे, यानि केजी, तो आए दिन हमको क्या चीज का इस्तमाल होता है, सबजी खरिदना, खानक खरिदना, तो केजी को हमने क्या बना दिया, बच्चो, मास का यूनिट, क्योंकि वो नहीं बहुत बड़ा है, और नहीं बहुत छोटा है, अब मिलिग्राम बनाए होते हैं मास का यूनिट, तब आपको बच्चो क्या दिक्कत होता, आलो के दुकान बे फिर बोलना होता, हजार मिलिग्राम दिजे भईया, है ना, एक लाख मिलिग्राम दिजे, तब केजी नहीं आता, वर्ल्ड में, क्विंटल बनाते हैं तो उतना क्विंटल आप आलू खरीद नहीं पाईएगा खाने के लिए तब उसको क्या बलता 0.001 क्विंटल आलू दीजे भी या तो हमने क्या किया यूनिट को ना बहुत बड़ा किया और ना बहुत छोटा किया हमने क्या रख दिया बच्चो बीच में रख दिया भई ठीक है तो ये होने चाहिए यूनिट के यूनिट बनाते समय यानि कि किसी फिजिकल क्वांटिटे का स्टेंडर्ड मिजर्मेंट करते समय इन बातों का ध्यान एकदम से रखना बहुत कुछे और भी है ठीक है तो अगले टॉपिक में हम लोग अब कुछ फिजिकल क्वांटिटे के यूनिट्स को देखेंगे कि क्या क्या है जहां से बच्चाहिए जहां से बच्चो मास है बच्चो अभी हम यूनिट्स बता रहे हैं आपको यूनिट्स पोर फंडामेंटल फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटे तो यहां फिजिकल क्वांटिटे हो गया बच्चो यहां आपका हो गया यूनिट इसका यूनिट क्या है यानि स्टेंडर मिजरेमेंट क्या है यहां हम आपको बताएंगे बच्चो सिंबल यूनिट का सिंबल ठीक है तो जैसे मास है पहला नंबर तो मास का बच्चो यूनिट होता है कीलो ग्राम और कीलो ग्राम का सिंबल क्या होता है बच्चो केजी ठीक है आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते हैं मतलब कैपिटल में आप नहीं लिख सकते हैं क्यों नहीं लिख सकते हैं कीलो ग्राम को कैपिटल में केजी क्योंकि हम उसी यूनिट का सिंबल कैपिटल में रखते हैं जो यूनिट किसी बैग्यानिक के नाम पर आया हो किलो ग्राम किसी बैग्यानिक का नाम नहीं है इसलिए हम इसको कैपिटल में नहीं रखेंगे अब देखो बच्चो लेंग्ट ता लेंग्थ जो है उसका क्या है भाई यूनिट मीटर और मीटर किसी बैग्यानिक का नायम नहीं है तो इसको भी small m से हम इस यूनिट का सिंबल लिखेंगे ना की capital M उसी तरह बच्चो time है time का unit क्या होगा भाई second और second भी किसी बैग्यानिक का नाम नहीं है तो बताइए small s से लिखें या capital S small s क्योंकि किसी बैग्यानिक का नाम नहीं है फिर time के बाद आता है आपका current electric current electric current का बच्चो unit क्या होता है ampere ठीक है यह याद करना होगा आपको कि बाई current को हम किसमे मापते हैं ampere हमारे बच्चो लोग बताएं हैं कि एक ampere इतना ही होता है और माले जे कहीं 10 ampere है मतलब उसे एक ampere का 10 गुना होगा कहीं आदा है उस ampere का मतलब आदा होगा ampere बाबो scientist का नाम था ता आप इसका symbol A नहीं होगा बलकि capital A होगा उसी तरह आपका है temperature तो temperature का क्या है बच्चो यूनिट है Kelvin और Kelvin भी scientist का नाम है इसलिए small case नहीं लिखेंगे capital case से लिखेंगे उसी तरह छट्टा क्या है बच्चो amount of substance amount of substance का क्या है बच्चो यूनिट मोल और इसका symbol क्या है मोल आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते हो ना क्योंकि यह scientist के नाम पे नहीं है चीक है उसी तरह बच्चो आखरी क्या है बच्चो luminous intensity luminous intensity इसका क्या unit होगा बच्चो तो इसका unit होगा candela candela और इसका symbol क्या होगा बच्चो cd ना कि capital cd क्योंकि candela जो है वो किसी भी scientist का नाम नहीं है तो उसको हमको सिर्फ क्या लिखना होगा cd तो यह symbol हो गया आपका ठीक है तो यह fundamental physical quantity के symbol है units है ठीक है तो यह बच्चो जो units अभी हमने बताया है यह all over world अब यही चलता है यह जो सातो quantity का जो units हमने बताया है पूरे देश और विदेश में यही चलता है अब लेकिन पहले यह नहीं चलता था जब देश हमारा आजाद नहीं हुआ था तो बच्चो पहले यह units नहीं चलते थे तो हमको यह भी जानना जरूरी है कि पहले क्या चलते थे और जो अभी पूरे देश दुनिया में चल रहा है वो कौन सा unit है और यह आए दिन आप जानते होंगे यह 9th class में भी देखा होगा तो अगला topic बच्चो हम आपको बताएंगे types of system of unit यह types of unit यह जो बच्चो देख रहे हैं units और units का symbol यह आज के date में पूरा world इसक्माल करता है लेकिन जब हमारा देश अजाद नहीं था जब बहुत साल पहले जब physics का development हो रहा था तो उसमें units के 3 system होते थे क्या-क्या वो 3 system है CGS FPS और MKS यह CGS बाबु कहां चलता था France France में चलता था इसलिए इसको बाबु French system of unit भी बहते हैं French system ठीक है इसमें वो लोग क्या करते थे बच्चो length को centimeter में मापते थे mass को gram में मापते थे gram भी आप जानते हैं centimeter भी जानते थे और time को second में मापते थे अच्छा FPS system कोन से देश में इस्तमाल होता था बच्चो Britain में अच्छा एक चीज याद रखेगा हम लोग जो हम लोग के देश को जो गुलाम बनाया था वो भी ब्रिटिस ही थे इसी लिए FPS जो system है आज भी देखेगा भारत के कुछ सहरों में ये हावी है FPS system में बच्चो क्या होता है length को हम किसमें हम आपते हैं बच्चो foot में आपने सुना होगा देखेगा घर वेगरा या लकडी आप कहीं जाते हैं बड़े ही वेगरा गया तो foot का ही बात करता है कितना foot चाहिए और इसमें जो है बच्चो mass जो होता है वो हम pound नाम की unit में measurement करते हैं और time इसमें जो होता है वो second unit होता है ठीक है अब देखो बच्चो mks system क्या है mks system जो है cgs system का ही advancement है cgs system को ही हम बड़ा रूप में कौन से system के नाम से जानते है mks और यही जो है आज पूरे देश में इसमाल होता है mks unit में जो है length को बच्चो हम किसमें measure करते हैं length को m का मतलब क्या है meter meter में हम इस्तमाल करते हैं mass को बच्चो kg में हम मापते हैं और time को बच्चो second में मापते हैं तो आप जर्यान ध्यान दीजिए centimeter का ही बड़ा रूप किया होता है meter gram का ही बड़ा रूप किया होता है kilogram time का ही यह time तो तीनो system of unit में सेम है तो time के बारे में चर्चा करने के कोई आवशकता नहीं है एक और बात बच्चो cgs अगर आपसे पूछेगा अब दिखिए उस समय क्या था बच्चो जब देश गुलाम था जब पुराने समय थे तब फ्रांस वाला जो है वो अपना मापन खुद कर रहा था अपने तरीके से ब्रिटेन वाले लोग अपना मापन खुद अपने तरीके से कर रहे थे माल लिजे आप ब्रिटेन के आदमी है और फ्रांस में आपको रहना था तो जब आप फ्रांस जाएंगे तो वहां तो लंबाई कपड़ा खर देंगे आप अपना आदत है फुट में जबकि वहां का आदमी फुट नहीं जानता है जैसे यहां का आदमी सेंटिमीटर नहीं जानता होगा यहां का आदमी ग्राम नहीं जानता है यहां का आदमी सिकेंड जानता है यहां का आदमी सिर्फ क्या जानता है फुट और पाउंड वैसे ही फ्रांस वाले लोग सिर्फ सैंटिमीटर जानते हैं ग्राम चाते हैं उसको फुट में भुलिएगा नहीं समझेगा उसको पाउंड में आप मांगिये तर नहीं समझेगा मांदी जा आप ब्रिटेन के आदमी हैं और फ्रांस में जाके कहिएगा कि भाई दस पाउंड जरा हमको चावल दीजिए बड़ा भूक लगा है तब वो नहीं देगा बच्चा तो इससे आपको क्या समझ में आए कि पूरे वर्ड में एक प्रकार के यूनिट्स होने चाहिए बच्चो या अलग-अलग यूनिट्स होने चाहिए एक प्रकार के होने चाहिए है ना सब लोग एक ही तरह का यूनिट उप्योग करेगा तो उससे फैदा है बच्चो की घटा है फैदा है आप किसी भी देश के साथ अपना क्या कर सकते हैं बयापार कर सकते हैं कहीं जा सकते हैं कहीं आ सकते हैं है ना? अब यदि आप से पुछा जाए कि ठीक है CGS और FPS France वाला सिस्टम और Britain वाले सिस्टम सबसे बेस्ट कौन सा सिस्टम है तो क्या जबाब होगा CGS क्यों है क्योंकि CGS system जो बच्चा है वो कौन से system पर अधारित होता है matrix system है ना matrix system ठीक है और FPS system जो है वो किस system पर अधारित होता है based on non-metric system अब आपके दिमाग में बच्चों आ रहा होगा कि ये matrix और non-metric system क्या है matrix जिसमें आप pass करके आया है उसको हम नहीं बोल रहे है matrix और non-metric system क्या है ये हम आपको अगले lecture में बताएंगे और matrix system पर CGS अधारित है FPS पर non-metric system पर अधारित है क्यों ये बुरा है क्यों ये अच्छा है ये अगले class में हम पढ़ेंगे ठीक है चलो बच्चों